नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे 9 October जिनकी जन्मतिथि है उनका संपूर्ण व्यक्तित्व, उस प्रकार आने वाला जो संपूर्ण साल है वो किस प्रकार का होगा, सभी के बारे में चर्चा इस वीडियो में हम करने वाले हैं। सबसे पहले जिनकी भी जन्मतिथि 9 October की है उन सभी को जन्मदिन की ढेरों ढेरों शुभकामनाएं। आने वाला संपूर्ण साल आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी करे। इनके व्यक्तित्व के बारे में अगर देखा जाए तो इनका जो व्यक्तित्व होता है बहुत ही अच्छा देखा जा सकता है। इनका जो रहन सहन होता है वो काफ़ी नीट क्लीन होता है और फैशन के बारे में भी मॉडर्न फैशन करना ये ज़्यादा पसंद करते हैं। इनका जो रुतबा होता है, इनका जो कॉन्फिडेंस होता है वो भी काफ़ी अच्छा देखा जा सकता है। इनकी जो वाणी होती है उससे ही आपको पता चलेगा, मतलब थोड़े से कमांडिंग होते हैं। जो भी का बात करेंगे, जो भी बोलेंगे वो टू द पॉइंट होता है। बहुत ही ज़्यादा वर्कहोलिक होते हैं, काम करना इन्हें बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। टेक्निकल नॉलेज इनमें काफ़ी अच्छा देखा जा सकता है। उसी प्रकार ऐसे जो व्यक्ति है, है वह हमेशा नंबर वन पर रहना पसंद करते हैं। औरों से कुछ अच्छा करे, औरों से कुछ ज़्यादा करे, जो अच्छा है वही करे, यही जो बात है इनके संपूर्ण व्यक्तित्व में देखी जा सकती है। इनके जो कपड़े होते हैं वो भी ब्रांडेड कपड़े पहनना पसंद करते हैं। जो इनकी बातें होती हैं, जो इनके विचार होते हैं वो भी काफ़ी खास होते हैं और उनसे अलग होते हैं। इनमें जो लीडरशिप क्वालिटीज़ होती है वो भी काफ़ी अच्छी देखी जा सकती है। मतलब जो बात, जो काम औरों से नहीं होता वो खुद कर कर दिखाएंगे। लीड बाय एग्जाम्पल जिसे हम कहते हैं वो इनमें काफ़ी अच्छा देखा जा सकता है। उसी प्रकार इनको अपॉर्चुनिटी काफ़ी जल्दी दिख जाती है। मतलब किसी भी बिजनेस में या फिर किसी नौकरी में जो अपॉर्चुनिटी कहते हैं वो इनको काफ़ी अच्छे तरीके से दिख जाती है। इस वजह से ऐसे जो लोग हैं जीवन में काफ़ी आगे बढ़ते हैं। सेटलमेंट इनको जीवन में काफ़ी जल्दी से आ जाती है। और ऐसे जो व्यक्ति है, खास करके अगर देखा जाए तो इनमें जो हार्डवर्किंग नेचर होता है, गोल ओरिएंटेशन जो होता है वो काफ़ी अच्छा देखा जा सकता है। उसी प्रकार इनकी जो ग्रास्पिंग होती है, आकलन शक्ति, ग्रहण शक्ति, वो भी काफ़ी अच्छी देखी जा सकती है। बहुत ही ज़्यादा होशियार, बहुत ही ज़्यादा इंटेलिजेंट होते हैं। इनको पता होता है कि अपनी जो बात है वो कैसे निकलवानी है। उसी प्रकार इनकी जो वाणी होती है वो भी काफ़ी अच्छी होती है, थोड़ी सी तीखी हो सकती है लेकिन टू द पॉइंट बोलने वाले होते हैं। उसी प्रकार ऐसे जो व्यक्ति है, स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा ध्यान देना होगा। पेट या फिर पीठ से रिलेटेड जो प्रॉब्लम है वह इनमें थोड़े ज़्यादा देखे जा सकते हैं, लेकिन अपने बलबूते पर आगे बढ़ने वाले होते हैं। नॉर्मली ये जो व्यक्ति है किसी से मदद लेना नहीं पसंद करते। इनके व्यक्तित्व की व्यक्तित्व का जो ऑरा होता है वो औरों से काफ़ी अलग देखा जा सकता है। रिलेशनशिप के मामले में भी अगर देखा जाए तो रिलेशनशिप में आते हैं, रिलेशनशिप में आगे भी जाते हैं। यहाँ पर एक दो बातें हैं जिस पर थोड़ा ध्यान देना आवश्यक है। इनमें जो निर्णय क्षमता होती है वो थोड़ी सी कम होती है, इस वजह से रिलेशनशिप में कमिटमेंट देना इनसे नहीं होता। हालांकि इसी वजह से कई दफ़ा रिलेशनशिप में ब्रेकअप तक बात पहुंच जाती है। तो इस चीज़ पर थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक है। अभी ये जो बात है वैवाहिक जीवन में भी लागू होती है। खास करके यह जो जन्म तारीख है मतलब 9 October की जो महिला वर्ग है उनके बारे में अगर देखा जाए तो जब भी यह कंसीव करती है संतान सुख के लिए तब या फिर डिलीवरी के समय प्रॉब्लम होने की, कॉम्प्लिकेशन होने की संभावना थोड़ी ज़्यादा बनती है। उसी प्रकार हेल्थ इश्यूज इनको थोड़े ज़्यादा आ सकते हैं, पित्त प्रकृति इनमें देखी जा सकती है, तो इनके द्वारा स्किन एलर्जी या फिर पेट और पेट की तकलीफें, उसी प्रकार सिर दर्द वर्ग हो, सिर दर्द वगैरह होना, इस प्रकार के अनुभव भी इनमें ज़्यादातर देखे जा सकते हैं। लेकिन एक बात तो तय है कि ऐसे जो व्यक्ति है जीवन में काफ़ी आगे बढ़ सकते हैं या फिर बढ़ते भी है। उसी प्रकार आने वाला जो संपूर्ण साल है ये इनके लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होगा। खास करके जो कार्य क्षेत्र से रिलेटेड अगर आपके मन में कोई प्लान है, आपकी कोई अपेक्षाएं हैं, तो उससे रिलेटेड कुछ अच्छी बातें होने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। सिर्फ आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा ध्यान देना होगा। उसी प्रकार ऐसे जो व्यक्ति हैं बौद्धिक स्तर से रिलेटेड जो भी क्षेत्र है उसमें भी काफ़ी अच्छी तरीके से आगे बढ़ सकते हैं। इनका जो ग्रास्पिंग होती है वो काफ़ी अच्छी देखी जा सकती है। Education, finance, hotel industry, tourism industries, इसमें ऐसे जो व्यक्ति है अपने बलबूते पर आगे बढ़ने वाले होते हैं। उसी प्रकार कई दफ़ा मेडिकल फील्ड से रिलेटेड भी ऐसे जो व्यक्ति है उसमें भी आगे बढ़ सकते हैं। तो दोस्तों ये था 9 October जिनकी भी जन्मतिथि है उनका संपूर्ण व्यक्तित्व किस प्रकार का होता है, उस प्रकार आने वाला जो संपूर्ण साल है वो किस प्रकार का होगा, इस विषय पर चर्चा। धन्यवाद।